नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो आज की इस video में हम करंट अफेयर का इम्पोर्टेंट टॉपिक पूरे साल का राष्ट्रीय घटनाक्रम देखेंगे, यानी कि पूरे साल के National Events देखेंगे। इस video में हम जनवरी 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक के पूरे साल के जो इम्पोर्टेंट National Events हैं ना, उनको एक ही video में देख लेंगे। तो वैसे तो मैं आपको पूरा टॉपिक वाइज पूरे साल का करंट अफेयर पढ़ा दूंगा। तो ये दूसरी video है, तो अगर आपने पूरे साल के National Events नहीं भी पढ़े ना, तो ये video ख़त्म होने के बाद आपको पूरे साल के National Events याद हो जाएंगे। तो आपके आने वाली परीक्षा के लिए ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसीलिए video को एंड तक देखिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम जनवरी के इम्पोर्टेंट इवेंट्स देख लेते हैं। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट इवेंट है कि राष्ट्रपति के द्वारा जयपुर में कुछ प्रतिमाओं और कुछ स्तंभों का उद्घाटन किया गया है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा जयपुर में संविधान पार्क, मयूर स्तंभ, राष्ट्रीय ध्वज स्तंभ, महात्मा गांधी और महाराणा प्रताप की प्रतिमाओं का उद्घाटन किया गया है। तो यहाँ से क्या प्रश्न बन सकता है कि संविधान पार्क, मयूर स्तंभ या राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा कहाँ पर किया गया था? तो राजस्थान में जयपुर में किया गया था। तो इसी प्रकार ब्रीफली मैंने सारे इवेंट्स कवर किए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो अगला इवेंट है कि कैप्टन शिवा चौहान सियाचिन में ऑपरेशनल रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी हैं। तो सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? कैप्टन शिवा चौहान। तो भारतीय सेना के इतिहास में पहली बार एक महिला अधिकारी को दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात किया गया है और ये महिला अधिकारी सेना की फायर एंड फ्यूरी कॉर्प्स की कैप्टन शिवा चौहान है। तो आपसे यही प्रश्न पूछा जाएगा कि दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो इनका नाम है कैप्टन शिवा चौहान। इसके बाद आगे है कि उड़ीसा सरकार ने अपनी एक पहल जगह मिशन के लिए वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जीता है। तो वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 किसे मिला है? उड़ीसा सरकार को मिला है। और किस मिशन के लिए मिला है? तो जगह मिशन के लिए मिला है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये। जगह मिशन ओडिशा में लगभग 3000 झुग्गियों को अपग्रेड करने की एक पहल है। तो मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के नेतृत्व में ओडिशा सरकार ने भारत में पहला झुग्गी मुक्त राज्य बनने का लक्ष्य रखा है। तो इसी मिशन के कारण, जिसका नाम है जगह मिशन, तो जगह मिशन के कारण उड़ीसा सरकार को वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड मिला है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं।
तो 5 जनवरी 2023 को उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा राउरकेला में विश्व स्तरीय हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है, जिसका नाम क्या है? तो इसका नाम प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा के नाम पर रखा गया है। तो बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो उड़ीसा के राउरकेला में किया गया है। तो लगभग बीस हजार स्थायी सीटों के बैठने की क्षमता के साथ यह आधिकारिक तौर पर 29 जनवरी 2023 को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा दुनिया के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम के रूप में इसे मान्यता प्राप्त है। तो दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कौन सा बन गया है? तो यही बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम बन गया है। और ये है कहाँ पर, ये आपसे पूछा जाएगा, तो ये उड़ीसा के राउरकेला में है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो हाल ही में केरल देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है। डिजिटल क्षेत्र में उन्नति के लिए केरल को तीन डिजिटल इंडिया पुरस्कार भी मिले हैं। तो यहाँ से क्या प्रश्न बनेगा कि जो केरल है ना, यह डिजिटल बैंकिंग वाला पहला राज्य बन गया है और इसके लिए से तीन डिजिटल इंडिया पुरस्कार भी मिल चुके हैं। तो केरल देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो अगला इम्पोर्टेंट इवेंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास को वाराणसी से हरी झंडी दिखाई है। तो दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज कौन सा है? एमवी गंगा विलास। इसको कहाँ से हरी झंडी दिखाई है प्रधानमंत्री ने? तो बनारस से। इसकी लंबाई लगभग 625 मीटर है और यह वाराणसी से बांग्लादेश होते हुए असम के डिब्रूगढ़ तक 3200 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। तो जो ये एमवी गंगा विलास है ना, ये इक्यावन दिनों में भारत के पाँच राज्यों और बांग्लादेश के कुछ हिस्सों से होकर लगभग 3200 किलोमीटर की यात्रा करेगा और यह उत्तर प्रदेश के वाराणसी से अपनी यात्रा शुरू करेगा और बांग्लादेश होते हुए असम के डिब्रूगढ़ तक पहुंचेगा। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि सबसे लंबा जो रिवर क्रूज है एमवी गंगा विलास, इसने अपनी यात्रा कहाँ से शुरू की? तो बनारस से, यानी कि वाराणसी से इसने अपनी यात्रा शुरू की और ये कहाँ तक जाएगा? तो असम के डिब्रूगढ़ तक जाएगा और लगभग कितनी दूरी तय करेगा? तो बत्तीस सौ किलोमीटर की दूरी तय करेगा। तो अगला इवेंट है कि तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती के अवसर पर, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर कौन सा दिवस मनाया जाता है?
तो पराक्रम दिवस मनाया जाता है। तो पराक्रम दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है ना, इसमें से 21 द्वीपों के नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से अभी प्रश्न बना भी था। ये पूछा गया था कि अंडमान और निकोबार द्वीप के कितने द्वीप समूहों के नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखे गए हैं। तो याद रखिएगा 21 द्वीपों के नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखे गए हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। तो दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में जो मुगल गार्डन था ना, इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है? तो अमृत उद्यान अब इसका नाम कर दिया गया है। पहले इसका नाम क्या था? तो मुगल गार्डन, अब इसका नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है। तो पंद्रह एकड़ में फैले इस गार्डन का इतिहास आज़ादी से काफ़ी पहले का है और गार्डन की खूबसूरती ऐसी है कि इसे राष्ट्रपति भवन की आत्मा तक कहते हैं। तो इस अमृत उद्यान को राष्ट्रपति भवन की आत्मा कहते हैं क्योंकि ये काफ़ी खूबसूरत है। इस अमृत उद्यान में गुलाब, ट्यूलिप समेत विभिन्न फूलों की ढाई सौ से अधिक प्रसिद्ध किस्में हैं, जो कि इसे दुनिया का सर्वश्रेष्ठ गुलाब उद्यान बनाती है। यहाँ पर हरा गुलाब भी पाया जाता है और इस उद्यान में कई प्रकार के पक्षी भी हैं, पर सबसे मनोरम मोर है। तो जो ये अमृत उद्यान है ना, अपने फूलों की वैरायटी के कारण जाना जाता है। तो पहले इसका नाम क्या था? तो आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा कि जो राष्ट्रपति भवन का मुगल गार्डन है ना, इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है? तो मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अमृत उद्यान कर दिया गया है। इसके बाद अगले इंपॉर्टेंट इवेंट पे चलते हैं। तो गणतंत्र दिवस की परेड जो 2023 में हुई थी, उसमें किस झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला था? तो उत्तराखंड की झांकी को गणतंत्र दिवस की परेड 2023 में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया था। तो 2023 के गणतंत्र दिवस में तेईस झांकियां प्रदर्शित की गई थी। तो कर्तव्य पथ पर इस वर्ष की गणतंत्र दिवस परेड में उत्तराखंड की जो झांकी थी ना, उसका थीम क्या था? तो वन्य जीवन और धार्मिक थीम वाली इस झांकी को शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और इस समारोह में हमारे मुख्य अतिथि कौन थे? तो इस समारोह में मिस्र के यानी कि इजिप्ट के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी हमारे मुख्य अतिथि थे। तो किस झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला था? तो उत्तराखंड की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला था। और हमारे अतिथि कौन थे? तो इजिप्ट के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी हमारे मुख्य अतिथि थे। तो जनवरी के इम्पोर्टेंट इवेंट्स के बाद अब हम फरवरी के इम्पोर्टेंट इवेंट्स देख लेते हैं। तो भारत में पहली बार 20 फरवरी 2023 को लद्दाख के पेंगोंग तसो झील में फ्रोजन लेक मैराथन आयोजित किया गया था और इसे आधिकारिक तौर पर Guinness book of world record में सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में शामिल किया गया है। तो इसे गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है। क्यों शामिल किया गया है? क्योंकि यहाँ पर दुनिया की सबसे ऊंची फ्रोजन लेक पर मैराथन हुई थी और ये कहाँ पर हुई थी? तो लद्दाख के पेंगोंग तसो झील में ये मैराथन आयोजित हुई थी। तो अधिकारियों के अनुसार 21 किलोमीटर की मैराथन भारत में अपने तरीके की ये पहली ऐसी मैराथन होगी जो कि तेरह हज़ार आठ सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर आयोजित की जा रही है। यानी कि दुनिया में सबसे ऊंचाई पर जो फ्रोजन लेक है, यहाँ पर ये मैराथन आयोजित की गई थी। तो यही पूछा जाएगा कहाँ पर की गई थी? तो लद्दाख में की गई थी। और लद्दाख में किस झील के ऊपर ये मैराथन आयोजित हुई थी? तो लद्दाख में पेंगोंग तसो झील पर ये मैराथन आयोजित हुई थी। तो इसके बाद आगे चलते हैं। तो लद्दाख में ही याया तसो, जिसे 4820 मीटर की ऊंचाई पर स्थित अपनी खूबसूरत झील के लिए पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है, इसे लद्दाख की पहली जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में प्रस्तावित किया गया है। तो लद्दाख की पहली जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में किस झील को प्रस्तावित किया गया है? तो याया तसो झील को प्रस्तावित किया गया है। तो याया तसो बड़ी संख्या में पक्षियों और जानवरों के लिए घोंसला बनाने का आवास है, जैसे bar headed goose, black necked crane और ब्राह्मणी बतख यहाँ पर पाए जाते हैं। तो इसे भारत में काली गर्दन वाले क्रेन के उच्चतम प्रजनन स्थानों में से एक होने का गौरव भी प्राप्त है। तो इसे पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है याया तसो झील को, और लद्दाख की ये पहली जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में इसे प्रस्तावित किया गया है। अब हम आगे चलते हैं। तो केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने महाराष्ट्र के नागपुर में दुनिया के सबसे बड़े एवं महाराष्ट्र के पहले दिव्यांग पार्क की आधारशिला रखी है। तो यहाँ से क्या खबर बनती है कि दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क कहाँ पर बना है? तो महाराष्ट्र में बना है और ये महाराष्ट्र का पहला है और दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र के नागपुर में। तो इस पार्क में सभी 21 प्रकार की विकलांगताओं के लिए अनुकूलित सुविधाएं होंगी और इसमें एक स्पर्श और गंध उद्यान, हाइड्रोथेरेपी इकाई, जल चिकित्सा और मानसिक रूप से विकलांग बच्चों और माताओं के लिए स्वतंत्र कक्ष जैसी सुविधाएं होंगी। तो यहाँ से यही प्रश्न बनेगा कि दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क कहाँ पर बनेगा? तो महाराष्ट्र के नागपुर में बनेगा।
इसके बाद आगे चलते हैं। तो भारत की पहली एसी डबल टेकर बस की शुरुआत कहाँ पर की गई है? तो मुंबई में की गई है। तो इसमें पाँच किलोमीटर की दूरी के लिए जो टिकट की कीमत है, ये न्यूनतम छः रुपये रखी गई है और इस इलेक्ट्रिक डबल टेकर बस में बैठने की क्षमता तिहत्तर सीटें हैं। तो भारत की पहली AC double decker electric bus कहाँ पर चली है, कहाँ पर इसकी शुरुआत हुई है? तो मुंबई में इसकी शुरुआत हुई है। अब हम अगली खबर पर चलते हैं। तो भारतीय इतिहास में पहली बार केरल के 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 इरंजादापल्ली श्री कृष्ण मंदिर के अनुष्ठान के लिए यांत्रिक हाथी का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि रोबोटिक एलिफेंट का इस्तेमाल किया गया है। ये यांत्रिक हाथी यहाँ पर मंदिर की रस्में अदा करेगा। तो इसे पेटा इंडिया के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तो पेटा इंडिया क्या है? ये एक संस्थान है जो पशुओं के साथ नैतिक व्यवहार के पक्षधर लोग हैं। तो इस हाथी का नाम क्या रखा गया है? तो इस हाथी का नाम रमन रखा गया है। इसका वजन 800 किलोग्राम है और इस पर चार लोग सवार हो सकते हैं। तो हाथी का सिर, आँख, मुंह, कान और पूंछ सभी बिजली से काम करते हैं। तो यह यांत्रिक हाथी केरल के श्री कृष्ण मंदिर में जो रस्में हैं अदा करेगा। इस हाथी का नाम क्या रखा गया है? तो इस हाथी का नाम है रमन। इसके बाद आगे है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस 2023 का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो उड़ीसा के कटक में किया गया है। इस राइस कांग्रेस में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा, वैश्विक खाद्य संकट और बदलते मौसम में चावल उत्पादन में वृद्धि समेत विभिन्न विषयों पर चर्चा होगी। तो भारतीय चावल कांग्रेस 2023 का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? कटक में हुआ। तो कटक को सिल्वर सिटी भी कहा जाता है और इसमें आसपास कई विरासत मूल्य जैसे जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क शहर, नंदनकानन राष्ट्रीय उद्यान, चिल्का झील आदि मौजूद हैं। तो कटक कहाँ पर है? तो उड़ीसा में है। तो दूसरी भारतीय राइस कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? कटक में हुआ। इसके बाद आगे चलते हैं। तो अगला इवेंट है कि फरीदाबाद में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने 4 फरवरी को छत्तीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया। तो सूरजकुंड मेला कहाँ पर लगता है? तो ये फरीदाबाद में लगता है। ये इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो सूरजकुंड मेले में हर साल एक प्रतिभागी राष्ट्र होता है और एक थीम स्टेट होता है। तो इस वर्ष के लिए प्रतिभागी राष्ट्र किसे चुना गया है? तो एससीओ को, यानी कि शंघाई सहयोग संगठन को साझेदार राष्ट्र के रूप में चुना गया है। इसमें 25 देश शामिल हैं, जबकि थीम स्टेट कौन सा चुना गया है? तो आठ पूर्वोत्तर राज्यों को थीम राज्य घोषित किया गया है। कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, सिक्किम, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा को थीम राज्य घोषित किया गया है। तो सूरज कुंड मेला कहाँ पर लगता है? तो ये फरीदाबाद में लगता है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो लद्दाख में सभी मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए सरकार के द्वारा चार दशमलव एक किलोमीटर लंबे शिंकुला सुरंग के निर्माण को मंजूरी प्रदान की गई है। तो शिंकुला टनल इसे कहाँ पर बनाने की मंजूरी प्रदान की गई है? तो लद्दाख में। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लद्दाख में सभी मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए शिंकुला टनल के निर्माण को मंजूरी दे दी है। तो चार दशमलव एक किलोमीटर लंबी इस सुरंग का निर्माण कार्य लगभग दिसंबर 2025 तक पूरा हो जाएगा और इस परियोजना का कुल खर्च लगभग सोलह सौ इक्यासी करोड़ रुपए होगा। तो ये शिंकुला टनल कहाँ पर बनाई जाएगी? तो लद्दाख में अच्छी कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए शिंकुला टनल बनाई जाएगी। तो फरवरी के बाद अब हम मार्च के इम्पोर्टेंट इवेंट्स देख लेते हैं। तो सबसे पहली खबर है कि उत्तर प्रदेश के रायबरेली में हॉकी स्टेडियम का नाम भारत की महिला हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर रखा गया है। तो स्टेडियम का नाम रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ कर दिया गया है। तो पहली बार ये हुआ है कि किसी महिला खिलाड़ी के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है। तो ये इम्पोर्टेंट है। तो रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है और ये हॉकी स्टेडियम है कहाँ पर? तो उत्तर प्रदेश के रायबरेली में ये हॉकी स्टेडियम है। इसका नाम क्या रखा गया है? रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ। और किसके नाम पर रखा गया है? तो रानी रामपाल के नाम पर रखा गया है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने तमिलनाडु में भारत का पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क लॉन्च किया है। तो किस योजना के तहत इसे लॉन्च किया गया है? तो पीएम मित्र योजना के तहत इसे लॉन्च किया गया है। तो मित्र की फुल फॉर्म क्या होती है? तो mega integrated textile regions and apparel. तो इस योजना के तहत सात राज्यों में मेगा टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाएंगे। तो पहला जो मेगा टेक्सटाइल पार्क है ये कहाँ पर खोला गया है? तो तमिलनाडु में खोला गया है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। तो महाराष्ट्र के लातूर शहर में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की सत्तर फीट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ नॉलेज की स्थापना की जाएगी। तो स्टैचू ऑफ नॉलेज की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? तो महाराष्ट्र के लातूर शहर में। और ये स्टैचू ऑफ नॉलेज किसकी प्रतिमा होगी? तो ये बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की सत्तर फीट की ऊंची प्रतिमा होगी, जिसे लातूर शहर में स्थापित किया जाएगा।
इसके बाद आगे चलते हैं तो राजस्थान स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो स्वास्थ्य का अधिकार बिल किस राज्य ने पारित किया है? तो राजस्थान ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो राजस्थान विधानसभा द्वारा पारित स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक राज्य के प्रत्येक निवासी को सभी सार्वजनिक अस्पतालों में मुफ्त परामर्श, दवाओं, निदान और आपातकालीन देखभाल का अधिकार देता है। तो यहाँ से क्या प्रश्न बनेगा कि राइट टू हेल्थ लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो राजस्थान राइट टू हेल्थ लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। इसके बाद आगे चलते हैं तो एशिया के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला, जिसे आहार 2023 कहा गया, तो आहार 2023 मेला कहाँ पर आयोजित किया गया? तो इसे नई दिल्ली में आयोजित किया गया। इसके बाद आगे चलते हैं तो तमिलनाडु का अठारहवां वन्यजीव अभयारण्य यानी कि अठारहवीं वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी थानथाई पेरियार वन्यजीव अभयारण्य इरोड जिले में स्थापित किया जाएगा। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि थानथाई पेरियार वन्यजीव अभयारण्य इसकी स्थापना कहाँ पर की जाएगी? तो तमिलनाडु के इरोड जिले में की जाएगी। तो थानथाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हाथियों, बाघों, तेंदुओं, जंगली सुअरों और हिरणों सहित कई जानवरों की प्रजातियों के रहने की उम्मीद है। तो थानथाई वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थापित की जाएगी? तो तमिलनाडु के इरोड जिले में स्थापित की जाएगी। तो इसके बाद अगली खबर पर चलते हैं। तो नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की हेकानी जाखलू नागालैंड राज्य के विधानसभा चुनाव में निर्वाचित होने वाली पहली महिला बन गई हैं। तो नागालैंड की पहली महिला विधायक कौन बन गई हैं? तो हेकानी जाखलू। याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट है। ये नागालैंड की पहली महिला विधायक बन गई हैं और कौन सी पार्टी की हैं? तो NDP, nationalist democratic progressive party, इनका नाम क्या है? हेकानी जाखलू। तो मार्च का कैलेंडर अब हम बदलते हैं और चलते हैं अप्रैल में। तो हाल ही में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल ने भारत में पहली बार गाय की देसी नस्ल गिर का क्लोन बछड़ा तैयार किया है, जिसका नाम क्या रखा है? गंगा रखा है। और यह गाय प्रतिदिन 15 लीटर दूध का उत्पादन कर सकती है। तो करनाल के डेयरी अनुसंधान संस्थान ने हमारी देसी गाय का क्लोन तैयार किया है। तो इस क्लोन का नाम क्या रखा गया है? तो जो ये गाय की बछिया है इसका नाम गंगा रखा गया है। और ये राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान है कहाँ पर? तो हरियाणा के करनाल में।
इसके बाद आगे चलते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम के गुवाहाटी में पूर्वोत्तर भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किया है। तो नॉर्थ ईस्ट का पहला एम्स कहाँ पर बना है? तो ये असम के गुवाहाटी में बना है। तो 950 बेड वाले इस अस्पताल की बिल्डिंग पर 1126 करोड़ रुपए का खर्च आया है और प्रधानमंत्री ने मई 2017 में इसकी आधारशिला रखी थी। तो ये एम्स कहाँ पर बना है? तो ये असम के गुवाहाटी में बना है और ये पूर्वोत्तर भारत का पहला एम्स है। इसके बाद आगे चलते हैं तो 14 अप्रैल को बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की 132वीं जयंती के अवसर पर तेलंगाना सरकार ने बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की भारत की सबसे ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है। ये कितनी ऊंची है? तो इसकी ऊंचाई 125 फुट है। तो ये 125 फीट ऊंची है और ये है कहाँ पर? तो ये हैदराबाद में स्थित है। तो हैदराबाद में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की सबसे ऊंची मूर्ति का अनावरण किया गया है। इसके बाद आगे है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने 2030 तक सभी सरकारी विभागों में इस्तेमाल होने वाले जो वाहन हैं, इन्हें इलेक्ट्रिक वाहनों में बदलने का लक्ष्य निर्धारित किया है और ऐसा करने वाला ये देश का पहला राज्य होगा। तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने ये डिसाइड किया है कि 2030 तक जो भी इनके सरकारी विभाग है ना, सरकारी विभागों में जो भी गाड़ियाँ इस्तेमाल होती हैं, उन्हें इलेक्ट्रिक वाहनों में बदल दिया जाएगा। तो ऐसा करने वाला ये भारत का पहला राज्य होगा। तो अब हम अगले इवेंट पर चलते हैं। तो भारत के पर्वतारोही अर्जुन वाजपेयी ने नेपाल में स्थित माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले ये पहले भारतीय पुरुष बन गए हैं। तो अन्नपूर्णा की ऊंचाई कितनी है? तो आठ हज़ार इक्यानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। तो 8000 मीटर से अधिक ऊंचे सात पर्वतों को अर्जुन वाजपेयी ने फतेह कर लिया है। तो ये भारत के पर्वतारोही हैं। इनका नाम क्या है? अर्जुन वाजपेयी। और ये माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय पुरुष बन गए हैं। तो माउंट अन्नपूर्णा है कहाँ पर? तो ये नेपाल में स्थित है। और जो अर्जुन वाजपेयी है ना, ये 8000 मीटर से अधिक सात ऊंचे पर्वतों पर चढ़ चुके हैं। इसके बाद आगे चलते हैं तो वेस्ट टू वंडर कंसेप्ट के तहत भारत नई दिल्ली में जी ट्वेंटी पार्क का निर्माण करेगा और इस पार्क में जानवरों तथा पक्षियों की जो मूर्तियां होती हैं ना, ये कचरे से यानी कि वेस्ट से बनाई जाएंगी, इसीलिए इसे वेस्ट टू वंडर कहा गया। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को यादगार बनाने के लिए दिल्ली में एक पार्क का निर्माण किया गया है और इसे one earth one family one future की थीम के साथ तैयार किया गया है। इसमें जी ट्वेंटी में शामिल हर देश को दर्शाया जाएगा और शिखर सम्मेलन में शामिल हर देश के राष्ट्रीय पशु और पक्षी को इस पार्क में स्थापित किया गया है। तो इन सभी मूर्तियों को वेस्ट टू वंडर के तहत तैयार किया गया है। तो कहाँ पर इस जी ट्वेंटी पार्क का निर्माण होगा? तो नई दिल्ली में इसका निर्माण होगा। तो वेस्ट टू वंडर कंसेप्ट कहा गया, क्योंकि वेस्ट से ही इन मूर्तियों का निर्माण किया जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। तो उत्तराखंड के माणा गांव को अब भारत के पहले गांव के रूप में मान्यता दे दी गई है। तो आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला गांव कौन सा है, तो भारत का पहला गांव है माणा गांव। ये कहाँ पर है? तो ये उत्तराखंड में है। तो सीमा सुरक्षा संगठन ने भारतीय सीमा पर स्थित गांव को देश के पहले गांव के रूप में मान्यता देने का समर्थन किया है। तो माणा गांव को भारत के पहले गांव के रूप में मान्यता मिल गई है और यह है कहाँ पर? तो ये उत्तराखंड में है। अब हम आगे चलते हैं। तो हिमाचल प्रदेश अज्ञात मृत शरीरों के लिए डीएनए डाटाबेस तैयार करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। इस डाटाबेस से मृतकों को उनके परिवार द्वारा पहचान करने में आसानी होगी। तो जो अज्ञात डेड बॉडीज़ हैं, इनका डीएनए डाटाबेस तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो हिमाचल प्रदेश। अब हम आगे चलते हैं। तो अमेरिका की आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल ने मुंबई में भारत का पहला एप्पल रिटेल स्टोर स्थापित किया है और यह स्टोर पूरी तरह से रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि नवीकरणीय ऊर्जा से संचालित है। तो भारत में पहला एप्पल रिटेल स्टोर कहाँ पर स्थापित हुआ है? तो ये मुंबई में स्थापित हुआ है। अब हम अगली खबर पर चलते हैं। तो हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने ट्रांसजेंडरों को अन्य पिछड़ा वर्ग में यानी कि ओबीसी में शामिल करने का फैसला किया है। इसके बाद ट्रांसजेंडरों को राज्य सरकार की नौकरियों में आरक्षण का लाभ मिल सकेगा। तो मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया है कि जो ट्रांसजेंडर है ना, इन्हें अन्य पिछड़ा वर्ग में शामिल कर लिया है। तो अप्रैल के बाद अब हम मई में आते हैं। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चंडीगढ़ में भारत के पहले वायुसेना हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन किया है। तो भारत का पहला वायुसेना हेरिटेज सेंटर कहाँ पर खोला गया है? तो चंडीगढ़ में। और इस हेरिटेज सेंटर में विभिन्न युद्धों में वायुसेना की भूमिका को दर्शाया गया है। तो सत्रह हजार वर्ग फुट में फैला यह भारतीय वायुसेना का पहला विरासत केंद्र है। तो उन्नीस सौ पैंसठ, इकहत्तर कारगिल युद्ध और बालाकोट हवाई हमले सहित विभिन्न युद्धों में इसकी भूमिका को भित्ति चित्रों, भित्ति चित्र यानी कि दीवार पर बनाए गए चित्र तो भित्ति चित्रों और यादगार वस्तुओं के माध्यम से दर्शाया गया है। तो यहाँ से ये प्रश्न बनेगा कि भारत के पहले वायुसेना हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इसका उद्घाटन चंडीगढ़ में किया गया है। इसके बाद आगे चलते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सहित कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया है। तो कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? दिल्ली के प्रगति मैदान में। तो इसके तहत विभिन्न कालखंडों के सांस्कृतिक व ऐतिहासिक धरोहरों को संरक्षित किया जाएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? दिल्ली के प्रगति मैदान में। इसके बाद आगे चलते हैं तो भारतीय नौसेना के पूर्व अधिकारी Abhilash Tomy golden globe race पूरी करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। तो इन्होंने समुद्र के रास्ते पूरी दुनिया का चक्कर लगाया और वैश्विक स्तर पर दूसरा स्थान हासिल किया है। तो यह गोल्डन ग्लोब रेस है जो समुद्र में यात्रा के जरिए पृथ्वी का चक्कर लगाने के बराबर होती है और दुनिया की यह सबसे मुश्किल रेसों में से एक है। और नौसेना के पूर्व अधिकारी अभिलाष टोमी ने इस रेस को जीता है। तो गोल्डन ग्लोब रेस पूरी करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो Abhilash Tomy golden globe race पूरी करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इसके बाद आगे है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक थीम पार्क रामलैंड बनाने की घोषणा की है, जो कि डिज्नीलैंड की तरह होगा। यहाँ भगवान राम की कहानी दिखाने के लिए लोगों को आकर्षित किया जाएगा। तो इस थीम पार्क को कैलिफोर्निया के डिज्नीलैंड की तर्ज पर तैयार किया जाएगा और पार्क में रामायण के प्रसंगों के साथ श्री राम के गुणों और आदर्शों को भी प्रदर्शित किया जाएगा। तो रामलैंड बनाने की घोषणा किसने की है? उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। इसके बाद आगे चलते हैं तो पश्चिम बंगाल में स्थापित शांति निकेतन को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल कर लिया गया है। तो भारत के जितने भी स्थल हैं जिन्हें यूनेस्को ने अपने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है, इसके ऊपर मैंने अलग से video बना दी है। यानी कि यूनेस्को की लिस्ट में भारत के जितने भी स्थल शामिल है ना, इसके ऊपर मैंने डिटेल में video बना दी है। उसमें मैंने आपको याद भी कराया है। अगर आपने ये video नहीं देखी तो Static gk की playlist में जाकर ज़रूर देख लेना। तो भारत में वर्तमान में कितनी यूनेस्को साइट्स हैं? तो बयालीस, इक्यालीसवें नंबर पर किसे शामिल किया गया? शांति निकेतन को। और ये शांति निकेतन कहाँ पर है? तो पश्चिम बंगाल में है। और बयालीसवें नंबर पर किसे यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया है? तो कर्नाटक के जो होयसल के पवित्र मंदिर समूह है ना, इन्हें भी यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया है।
तो वर्तमान में भारत के बयालीस स्थल हैं जिन्हें यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया है। तो इसके बाद आगे है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम में पूर्वोत्तर भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है, जो कि गुवाहाटी से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में चलाई जाएगी। तो नॉर्थ ईस्ट की पहली वंदे भारत ट्रेन कहाँ पर चलाई गई? तो असम में चलाई गई। तो असम के गुवाहाटी से लेकर न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में इस वंदे भारत ट्रेन को चलाया गया। इसके बाद आगे है कि भारत को पेट्रोकेमिकल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा। तो दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी कहाँ पर बनाई जाएगी? तो ये महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में बनाई जाएगी। इसके बाद आगे है कि भारत माला परियोजना के तहत असम के जोगीघोपा में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य भारत के पड़ोसी देशों के साथ व्यापार को बढ़ावा देना है। तो भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ये असम के जोगीघोपा में बनाया जा रहा है। तो अकेले ब्रह्मपुत्र नदी में 317 एकड़ भूमि में बनने वाले इस पार्क को रेल, वायु और जल मार्ग के साथ जोड़ा जाएगा। तो असम के जोगीघोपा में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है। तो मई के बाद अब हम जून में चलते हैं। तो जून का पहला इम्पोर्टेंट इवेंट है कि दिल्ली के सफदरजंग में उत्तर भारत का पहला स्किन बैंक खोला गया है। तो स्किन बैंकों में क्या होता है? तो मृत व्यक्तियों की त्वचा दान की जाती है। तो नई दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन किया गया है और यह एक ऐसा बैंक है जहां पर मृत दाता अपनी त्वचा दान कर सकते हैं। तो ये त्वचा किस काम आएगी? तो जलने के इलाज में ये त्वचा सहायक होगी। तो त्वचा को मृत्यु के छः घंटे के भीतर दान किया जा सकता है। तो स्किन बैंक को दिल्ली के सफदरजंग में खोला गया है और यह उत्तर भारत का पहला स्किन बैंक है। तो अगली खबर है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने आंध्र प्रदेश के गुंटूर में मध्य पाषाण युग के एक शैलचित्र यानी कि रॉक पेंटिंग की खोज की है। जो आप देख रहे हैं, इसी रॉक पेंटिंग की खोज की है। तो ये मध्य पाषाण युग का एक शैलचित्र है और इसे कहाँ पर खोजा गया है? तो आंध्र प्रदेश के गुंटूर में इसे खोजा गया है। तो इसके बाद आगे है कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में एक दशमलव पैंतालीस लाख किलोमीटर के नेटवर्क के साथ भारत दूसरे स्थान पर है।
पहले स्थान पर कौन है? तो सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे अमेरिका में है और दूसरे नंबर पर कौन पहुँच गया है? तो भारत एक दशमलव पैंतालीस लाख किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क के साथ दुनिया में दूसरे स्थान पर आ गया है। इसके बाद आगे चलते हैं तो भारतीय पुरातत्वविदों ने तेलंगाना में भगवान विष्णु की एक हज़ार साल पुरानी मूर्ति कला की खोज की है। तो भगवान विष्णु की एक हज़ार साल पुरानी ये मूर्ति कहाँ पर मिली है? तो तेलंगाना के सिद्दीपेट जिले में पुरातत्वविदों ने एक हज़ार साल पुरानी मूर्ति कला के रूप में एक महत्वपूर्ण खोज की है। अब आगे चलते हैं तो भारत सरकार ने गुजरात में सेमीकंडक्टर उद्योग इकाई की स्थापना के लिए अमेरिकी चिप निर्माता कंपनी माइक्रोन टेक्नोलॉजी को 27 बिलियन डॉलर के निवेश की मंजूरी दी है। तो ये सेमीकंडक्टर उद्योग की इकाई कहाँ पर स्थापित होगी? तो गुजरात में होगी। तो इसकी निर्माता कंपनी कौन सी होगी? तो माइक्रोन टेक्नोलॉजी इसकी निर्माता कंपनी होगी। इसके बाद आगे चलते हैं तो 20 जून को बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में विश्व के सबसे बड़े रामायण मंदिर, विराट रामायण मंदिर का निर्माण शुरू हुआ है। तो यह मंदिर 2025 तक पूरा होगा और इसका नेतृत्व महावीर स्थान न्यास समिति के अध्यक्ष आचार्य किशोर कुणाल कर रहे हैं। तो दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर, विराट रामायण मंदिर का निर्माण कहाँ पर शुरू हुआ है? तो बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ है। अब आगे अब हम चलते हैं तो cost of living survey report आई है, जिसे मर्सर संस्था द्वारा जारी किया जाता है। तो इसके द्वारा ये कहा गया है कि भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो भारत का सबसे महंगा शहर है मुंबई। और दूसरे और तीसरे नंबर पर कौन सा शहर आता है? तो नई दिल्ली दूसरे नंबर पर है और जो चेन्नई है ये तीसरे नंबर पर है। तो वैसे तो जो मुंबई है ये भारत का सबसे महंगा शहर है और अगर पूरे वर्ल्ड के हिसाब से देखा जाए तो जो मुंबई शहर है ना, इसका नंबर एक सौ सैंतालीसवां है। तो भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? मुंबई। दूसरे नंबर पर आता है नई दिल्ली और तीसरे नंबर पर है चेन्नई। इसके बाद आगे चलते हैं तो केरल खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। इसका उद्देश्य फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क के तहत राज्य में आर्थिक रूप से पिछड़े 20 लाख लोगों को मुफ्त इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराना है। तो आपसे क्या पूछा जाएगा कि भारत का कौन सा राज्य है जिसने अपनी इंटरनेट सेवा शुरू की है? तो केरल भारत का पहला राज्य है जिसने अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू की है। तो जून के बाद अब हम चलते हैं जुलाई में। तो गुजरात में भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित 700 मेगावाट के काकरापार परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का परिचालन शुरू किया गया है। तो काकरापार परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का परिचालन कहाँ पर शुरू किया गया है? गुजरात में। तो परमाणु ऊर्जा रिएक्टर से क्या होता है? बिजली बनती है। तो काकरापार परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कहाँ पर है? तो ये गुजरात में है। तो अब हम आगे चलते हैं। तो केरल में एक पंद्रह वर्षीय लड़के की नेगलेरिया फाउलेरी, जिसे दिमाग खाने वाला अमीबा कहते हैं, इसके संक्रमण के कारण एक पंद्रह वर्षीय लड़के की मृत्यु हो गई। तो इस अमीबा का नाम क्या है? नेगलेरिया फाउलेरी। तो यह एक अमीबा है जो कि मिट्टी और गर्म मीठे पानी जैसे झीलों, नदियों और गर्म झरनों में रहता है। तो नेगलेरिया फाउलेरी एक गर्मी प्रेमी जीव है, जिसका अर्थ यह है कि यह गर्मी में पनपता है और गर्म पानी पसंद करता है। तो ये अमीबा नाक से होते हुए हमारे मस्तिष्क में चला जाता है, जहाँ पर ये मस्तिष्क के ऊतकों को यानी कि ब्रेन के टिश्यू को नष्ट कर देता है, जिससे क्या होता है, व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो इस दिमाग खाने वाले अमीबा का नाम क्या है? नेगलेरिया फाउलेरी। अब हम आगे चलते हैं। तो भाजपा की एस फांगनोन कोन्याक राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली नागालैंड की पहली महिला सदस्य बनी है। तो इनका नाम याद रखेगा, इनका नाम क्या है? एस फांगनेन कोन्याक। ये राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली नागालैंड की पहली महिला सदस्य बनी है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में मलेरिया, डेंगू और अन्य मच्छर जनित बीमारियों को नियंत्रित करने के लिए क्या किया है? जल निकायों में गंबूसिया मछलियों को छोड़ दिया है। तो जो ये गंबूसिया मछलियां हैं ना, इन्हें मॉस्किटो फिश के नाम से जाना जाता है। ये मछलियां क्या करती हैं कि जो मच्छरों के लार्वा हैं ना, उन्हें खा जाती हैं। तो ये मछली मच्छरों के लार्वा को नियंत्रित करने के लिए एक जैविक एजेंट के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस मछली का नाम क्या है? तो याद रखेगा गंबूसिया मछली। तो जुलाई के बाद अब हम अगस्त के जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स हैं वो देख लेते हैं। तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में पहला स्थान किसे मिला है? तो इंदौर ने देश में एक बार फिर से सफलता का परचम फहराया है। तो 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की श्रेणी में इंदौर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो स्वच्छ वायु सर्वेक्षण केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा आयोजित किया गया था और यह भारतीय शहरों में वायु की गुणवत्ता का आकलन करने की एक पहल है। और इस सर्वे में उत्तर प्रदेश के आगरा को दूसरा स्थान मिला है, जबकि महाराष्ट्र के ठाणे को तीसरा स्थान मिला है। तो पहले नंबर पर कौन सा शहर है? इंदौर। दूसरे नंबर पर है आगरा और तीसरे नंबर पर है ठाणे। इसके बाद आगे है कि 15 अगस्त 2023 को भारत ने अपना सेवेंटी सेवन्थ स्वतंत्रता दिवस मनाया था। तो इस वर्ष की थीम क्या रही थी? तो इसकी थीम थी नेशन फ़र्स्ट, ऑलवेज फ़र्स्ट। याद रखिएगा 15 अगस्त 2023 की थीम क्या थी? Nation first, always first. इसके बाद आगे है कि पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को भारतीय चुनाव आयोग ने मतदाता जागरूकता और शिक्षा अभियान के लिए अगले तीन वर्षों का अपना नेशनल आइकन बनाया है। तो चुनाव आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकन बनाया है? तो सचिन तेंदुलकर को बनाया है। तो सचिन तेंदुलकर आगामी आम चुनाव 2024 व विभिन्न राज्यों के चुनाव में मतदाताओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए युवाओं को प्रेरित करेंगे। तो सचिन तेंदुलकर को इलेक्शन कमीशन ने मतदाताओं को जागरूक करने के लिए नेशनल आइकॉन बनाया है। इसके बाद आगे है कि तिरुवनंतपुरम में लॉन्च किया गया है केरल का पहला एआई स्कूल। तो देश का पहला एआई स्कूल शांतिगिरी विद्या भवन कहाँ पर खुला है? तो इसे केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में खोला गया है। तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 22 अगस्त को तिरुवनंतपुरम के शांतिगिरी विद्या भवन में एआई स्कूल का उद्घाटन किया है। तो भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल कहाँ पर खोला गया है, ये आपसे पूछा जाएगा। तो केरल के तिरुवनंतपुरम में भारत का पहला एआई स्कूल खोला गया है। इसके बाद आगे चलते हैं। तो अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के उपवर्गीकरण के लिए सब कैटेगराइजेशन के लिए एक कमेटी बैठाई गई थी। इसका नाम क्या था? रोहिणी आयोग। तो रोहिणी आयोग ने अपनी जो रिपोर्ट है ये 31 जुलाई 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सौंप दी है और रोहिणी आयोग का गठन अक्टूबर 2017 में किया गया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो न्यायमूर्ति जी रोहिणी ने इसकी अध्यक्षता की थी। तो यह आयोग क्यों बैठाया गया था? तो इस आयोग का काम यह जांच करना था कि जो आरक्षण का लाभ है ये अन्य पिछड़ा वर्ग के भीतर विभिन्न जातियों के बीच कितनी निष्पक्षता से वितरित किया जा रहा है, इसके लिए इस कमेटी को बैठाया गया था। तो इस आयोग का नाम याद रखिएगा, रोहिणी आयोग। इसके बाद आगे चलते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 अगस्त को अमृत भारत योजना के तहत 508 रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास की आधारशिला रखी है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? यात्रियों की सुविधाओं में सुधार करना। तो अमृत भारत योजना के तहत क्रियान्वित इस महत्वाकांक्षी परियोजना का उद्देश्य यात्री सुविधाओं को बढ़ाना है और रेलवे के बुनियादी ढांचे में सुधार करना है। तो चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ की अनुमानित लागत के साथ पुनर्विकास का कार्य रेलवे प्रणाली के आधुनिकीकरण की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। तो अमृत भारत योजना के तहत कितने स्टेशनों का पुनर्विकास किया जा रहा है? तो 508 रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास किया जा रहा है, ये याद रखिएगा।
इसके बाद आगे चलते हैं तो तेलंगाना के आईटी और उद्योग मंत्री तारक रामराव ने हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क लॉन्च किया है। तो भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज कहाँ पर खोला गया है? तो ये हैदराबाद में खोला गया है। तो इसके बाद अब हम सितंबर में एंटर करते हैं। तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित विश्व धरोहर स्थल सांची भारत का पहला सौर शहर बन गया है। तो भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी बन गई है? तो सांची। सांची भारत का पहला सौर शहर बन गया है। तो मध्य प्रदेश का सांची शहर भारत का पहला सोलर सिटी बन गया है। और केंद्र सरकार का ये लक्ष्य है कि 2070 तक देश के सभी राज्यों में एक सौर शहर विकसित किया जाएगा। तो पहला शहर कौन सा बन गया है? तो मध्य प्रदेश का सांची भारत का पहला सोलर सिटी बन गया है। इसके बाद आगे है कि झारखंड की सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय को एक हज़ार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की है। तो ट्रांसजेंडर समुदाय को एक हज़ार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की सरकार ने की है, झारखंड सरकार ने की है। इसके बाद आगे है कि भारत में सबसे ज़्यादा बाघों की आबादी वाले राज्य मध्य प्रदेश में वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व को देश का फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। तो आपसे पूछा जाएगा कि वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है। इसके बाद आगे चलते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है। और जो ये क्रिकेट स्टेडियम है ये अपने आप में अद्भुत है, क्योंकि जो इसकी थीम है ना, ये भगवान भोलेनाथ से प्रेरित है। तो स्टेडियम की वास्तुकला भगवान शिव से प्रेरित है, जिसमें अर्धचंद्राकार छत कवर और त्रिशूल के आकार की फ्लड लाइट होगी। इसमें घाट की तरह बैठने वाली व्यवस्था को आकार दिया जाएगा और स्टेडियम की क्षमता कितनी होगी? तो लगभग तीस हजार दर्शकों की क्षमता होगी। तो ये इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ये वाराणसी में बनाया जा रहा है। इसके बाद है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के द्वारिका में यशोभूमि कहे जाने वाले India International Convention and Expo Centre के पहले चरण का उद्घाटन कर दिया है। तो India International Convention and and Expo Centre इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इसका उद्घाटन दिल्ली में किया गया है। तो इसका नाम क्या रखा गया है? यशोभूमि। तो कन्वेंशन सेंटर में क्या होता है? तो जैसे कोई बैठक हो या कोई सम्मेलन हो जैसे जी ट्वेंटी समिट हुआ है ना, तो इस प्रकार की जो बैठकें होती हैं ये कन्वेंशन सेंटर में होती हैं। तो देश में बैठकों, सम्मेलनों और प्रदर्शनियों की मेजबानी के लिए विश्व स्तरीय बुनियादी ढांचे के प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण को द्वारका में यशोभूमि के संचालन के साथ मजबूत किया जाएगा। तो India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? नई दिल्ली के द्वारिका में किया गया है और इसका नाम क्या रखा गया है? तो यशोभूमि। इसके बाद आगे है कि विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को पर्यावरण मानकों के सुधार और यात्रियों को पर्यावरण के अनुकूल सेवाएं प्रदान करने के प्रयासों के लिए भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा प्लेटिनम की उच्च रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन से सम्मानित किया गया है। तो बताइए, ग्रीन रेलवे स्टेशन से किसे सम्मानित किया गया है? विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को सम्मानित किया गया है। इसके बाद आगे चलते हैं तो कनाडा की डेनियल मैकगोही पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनेंगी। तो बांग्लादेश में 2024 में होने वाली महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जो ये कनाडा की डेनियल मैकगोही हैं, ये किसी भी अंतर्राष्ट्रीय मैच में भाग लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनेंगी। तो याद रखिएगा, ये कहाँ की हैं? कनाडा की। इनका नाम क्या है? डेनियल मैकगोही। इसके बाद आगे चलते हैं तो मछुआरों की सुरक्षा के लिए इसरो के द्वारा विकसित उपकरण का नींदकारा में सफल परीक्षण हुआ है। तो इसरो के अहमदाबाद अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र ने मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभमित्र उपकरण विकसित किया है, जिसका परीक्षण केरल के नींदकारा में किया गया है। तो ये उपकरण क्या करेगा? तो यह स्थानीय भाषा में तो ये स्थानीय भाषा में मौसम की चेतावनी, चक्रवात की चेतावनी और अन्य जानकारी देगा। इसका नाम है नभमित्र और इसका सफल परीक्षण कहाँ पर किया गया है? तो केरल के नींदकारा में इसका सफल परीक्षण किया गया है। तो सितंबर के बाद चलते हैं अक्टूबर में। तो मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में वन विभाग को छोड़कर राज्य की सभी सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए 35% आरक्षण प्रदान किया है। तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश सरकार ने महिलाओं को 35% आरक्षण प्रदान किया है। इसके बाद आगे है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में गंगा डॉल्फिन को राज्य का जलीय पशु घोषित किया है। तो केंद्र सरकार ने 18 मई 2009 को जो गंगा के डॉल्फिन है इसे भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था, लेकिन अब उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी गंगा डॉल्फिन को राज्य का जलीय जीव घोषित किया है।
इसके बाद आगे है कि श्रम शक्ति में महिलाओं की भागीदारी अब कितनी हो गई है? तो सैंतीस प्रतिशत हो गई है। तो फीमेल लेबर फोर्स की भागीदारी अब कितनी हो गई है? सैंतीस प्रतिशत हो गई है। तो सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा जारी की गई श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट से यह पता चला है कि देश में महिला श्रम बल की जो भागीदारी है, ये 2023 में चार दशमलव दो प्रतिशत बढ़कर अब कितनी हो गई है? तो सैंतीस प्रतिशत हो गई है। इसके बाद आगे चलते हैं तो गुजरात के धोर्डो गांव को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है, तो इम्पोर्टेंट है। कौन सा गांव है? तो धोर्डो गांव। तो धोर्डो गांव गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है और अक्टूबर 2023 में धोर्डो गांव को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार दिया गया है। और रण उत्सव गुजरात के कच्छ के ये गांव धोर्डो गांव में ही मनाया जाने वाला लोकप्रिय त्यौहार है। तो धोर्डो गांव को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार दिया गया है। तो आगे है कि सिक्किम में लोहनक झील, जिसे लोनाक झील कहा जाता है, यहाँ पर बादल फटने से तीस्ता नदी बेसिन में बाढ़ आने से बड़ी मात्रा में जान माल की क्षति हुई है। तो यहाँ से प्रश्न क्या बन सकता है कि जो लोनाक झील है ये कहाँ पर है? तो लोनाक झील सिक्किम में है। तो अक्टूबर के बाद अब हम नवंबर में चलते हैं। तो वनडे क्रिकेट में विराट कोहली के 50 शतक पूरे होने पर जयपुर के नाहरगढ़ किले के वैक्स संग्रहालय में कोहली की मोम की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। तो कोहली की मोम की प्रतिमा कहाँ पर स्थापित की जाएगी? तो जयपुर के नाहरगढ़ किले पर। इसके बाद आगे है कि केरल के कोच्चि शहर को वर्ष 2024 में भारत में घूमने के लिए सर्वोत्तम स्थान घोषित किया गया है। तो भारत में घूमने के लिए सर्वोत्तम स्थान किसे घोषित किया गया है? तो केरल के कोच्चि शहर को। तो भारतीय राज्य केरल के एक जीवन शहर कोच्चि ने 2024 में एशिया में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों की कोंडे नास्ट ट्रैवलर की सूची में एक प्रतिष्ठित स्थान अर्जित किया है। तो केरल का कोच्चि शहर 2024 में भारत में घूमने के लिए सर्वोत्तम स्थान घोषित किया गया है। तो इसके बाद है कि हाल ही में यूनेस्को के द्वारा केरल के कोझिकोड शहर को साहित्य का शहर तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत का शहर घोषित किया है। तो याद रखिएगा, केरल के कोझिकोड को साहित्य का शहर घोषित किया है और मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत का शहर घोषित किया है। तो ग्वालियर से जो अकबर के नवरत्न तानसेन थे ना, वो भी ग्वालियर से थे। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत का शहर घोषित किया गया है और केरल के कोझिकोड को साहित्य का शहर घोषित किया गया है। इसके बाद आगे है कि हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2023 में शिव नादर टॉप पर हैं। तो एचसीएल टेक के संस्थापक शिव नादर और उनके परिवार ने हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2023 में शीर्ष स्थान बरकरार रखा है। तो वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए इन्होंने 2042 करोड़ रुपए का पर्याप्त दान दिया है। तो 2042 करोड़ रुपए के दान के साथ ये परोपकारी सूची में पहले स्थान पर हैं। इनका नाम क्या है? तो शिव नादर, ये एचसीएल टेक कंपनी के संस्थापक हैं। इसके बाद है तो हाल ही में धान की पूसा 2090 किस्म विकसित की गई है। तो इस नई किस्म का विकास भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा किया गया है और ये जल्दी पकने वाली जपोनिका चावल प्रजाति है और ये तुलनात्मक पैदावार बनाए रखते हुए 120 से लेकर 125 दिनों की छोटी अवधि में ही ये फसल पककर तैयार हो जाती है और इसका विकास मुख्यतः पंजाब और हरियाणा के किसानों के लिए किया गया है, क्योंकि यह धान की प्रजाति पराली जलाने की समस्या से निजात दिला सकती है। तो इस धान की किस्म का नाम क्या है? तो पूसा 2090 याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं तो मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारत बनाम श्रीलंका मैच से पहले सचिन तेंदुलकर ने अपनी प्रतिमा का अनावरण किया है। तो सचिन तेंदुलकर को ट्रिब्यूट देने के लिए मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में इनका स्टैचू लगाया गया है। इसी स्टेडियम में 2011 में भारत ने वर्ल्ड कप जीता था और 2013 में सचिन ने भी अपना आखिरी मैच इसी वानखेड़े स्टेडियम में खेला था। तो सचिन का ये होम ग्राउंड भी है वानखेड़े स्टेडियम। तो मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के स्टैचू को लगाया गया है। इसके बाद आगे है कि शीतल महाजन माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइविंग करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई हैं। याद रखिएगा कि 21,500 फीट से स्काई डाइविंग करने वाली दुनिया की पहली महिला कौन बन गई हैं? तो शीतल महाजन। शीतल महाजन एक भारतीय स्काई डाइवर हैं और हाल ही में शीतल महाजन माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइविंग करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई हैं। इन्होंने 21,500 फीट की ऊंचाई से हेलीकॉप्टर से छलांग लगाई है। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम याद रखिएगा शीतल महाजन। इसके बाद आगे है कि उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड में हमीरपुर जिले में भारत की पहली वाटर यूनिवर्सिटी खोली जाएगी, जहां पर देश विदेश से लोग जल संरक्षण संबंधित तकनीक का अध्ययन करेंगे। तो याद रखिएगा कि वाटर यूनिवर्सिटी यानी कि जल विश्वविद्यालय कहाँ पर खोला जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड में हमीरपुर जिले में जल विश्वविद्यालय खोला जाएगा।
तो नवंबर के बाद अब हम चलते हैं दिसंबर में। तो अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। तो अयोध्या हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में निर्माण अधीन एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। निर्माणाधीन मतलब अभी इसका निर्माण हो रहा है। तो हाल ही में इस हवाई अड्डे का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। पहले इसका नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा था, अब इसका नाम क्या है? महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इसके बाद आगे चलते हैं। तो हालिया आंकड़ों के मुताबिक तो उत्तर प्रदेश देश का दूसरे सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है। तो आंकड़ों के मुताबिक उत्तर प्रदेश देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है। तो देश के जीडीपी में उत्तर प्रदेश की कितनी हिस्सेदारी हो गई है? तो उत्तर प्रदेश की हिस्सेदारी हो गई है नौ दशमलव दो प्रतिशत। तो उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पर है। तो पहले नंबर पर कौन है? तो महाराष्ट्र देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य है। देश के जीडीपी में से महाराष्ट्र का योगदान पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत है। तो पहले नंबर पर है महाराष्ट्र और दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश। इसके बाद आगे चलते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 370 को हटाने के संसद के फैसले को सही माना है। तो 11 दिसंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 370 पर संसद के द्वारा लिए गए फैसले पर अपना फैसला सुनाया है। तो यह आदेश पाँच जजों की संविधान पीठ ने लिया है और अनुच्छेद 370 के संदर्भ में यह जो फैसला आया है ना, ये पाँच जीरो से आया है, यानी कि सभी जजों ने एक मत से फैसला दिया है। तो इस फैसले में कहा गया है कि अनुच्छेद 370 को हटाने का जो संसद का फैसला था ना, ये संवैधानिक था, यानी कि लीगल था। तो सुप्रीम कोर्ट के जजों का कहना है कि जो अनुच्छेद 370 था ना, ये एक टेम्पररी प्रावधान था, यानी कि अस्थायी प्रावधान था, जिसे ख़त्म कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 370 को हटाने के संसद के फैसले को सही माना है। इसके बाद आगे है कि फोर्ब्स ने दुनिया की सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में चार भारतीय महिलाओं को शामिल किया है। तो कौन सी ये चार भारतीय महिलाएँ हैं? तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, एचसीएल की सीईओ रोशनी नादर मल्होत्रा, सेल की चेयरपर्सन सोमा मंडल और बायोकॉन की संस्थापक किरण मजूमदार शॉ को इसमें शामिल किया गया है। तो फोर्ब्स ने जो अपनी मैगजीन निकाली है ना, उसमें दुनिया की सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में चार भारतीय महिलाओं को शामिल किया है। तो भारतीय महिलाओं में नंबर एक पर हैं निर्मला सीतारमन। ये भारतीय महिलाओं की सूची के हिसाब से है। अगर वर्ल्ड के हिसाब से देखा जाए तो निर्मला सीतारमन बत्तीसवें नंबर पर आती हैं, रोशनी नादर साठवें नंबर पर, सोमा मंडल सत्तरवें नंबर पर और किरण मजूमदार शॉ छिहत्तरवें नंबर पर आती हैं।
इसके बाद आगे है कि अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कुरुक्षेत्र में किया गया है। तो इस महोत्सव का आयोजन हरियाणा के कुरुक्षेत्र में किया गया है और देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा इस महोत्सव का उद्घाटन किया गया है। और इस महोत्सव की थीम क्या थी? तो वसुधैव कुटुंबकम, श्रीमद् भागवत गीता और वैश्विक एकता इसकी थीम रखी गई है। और इस महोत्सव में असम को मुख्य भागीदार राज्य बनाया गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो हरियाणा के कुरुक्षेत्र में इसका आयोजन किया गया है। इसके बाद आगे है कि आनंद विवाह अधिनियम अब से जम्मू कश्मीर में भी लागू हो गया है। तो आनंद विवाह अधिनियम का संबंध किससे है? तो इसका संबंध सिख समुदाय में होने वाली शादी से है। तो संसद के द्वारा यह अधिनियम वर्ष 2012 में पारित किया गया था, लेकिन उस समय जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 था, इसीलिए जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में ये अधिनियम लागू हो गया था। और अब दिसंबर 2023 में यह अधिनियम जम्मू कश्मीर में भी लागू हो गया है। तो अब हम आगे चलते हैं। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। तो यह योजना एक जनवरी 2024 से अगले पाँच सालों के लिए लागू होगी और इस योजना के तहत लोगों को हर महीने पाँच किलो मुफ्त खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाती है और इससे लगभग इक्यासी दशमलव पैंतीस करोड़ गरीबों का फायदा होगा। और अब यह योजना कब तक जारी रहेगी? तो वर्ष 2028 तक जारी रहेगी, यानी कि 2024 से पाँच सालों तक। 2024 को भी इसमें शामिल किया गया है, इसीलिए यह योजना 2028 तक जारी रहेगी। तो आज की video यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये video कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।